हाई स्टूपिंट्स, वेरी गुड मॉनिंग, वर्ड अब दे का ये सेशन नमबर 97 है और आज की जो चोईस है वो है वर्ड विदर, आईए आगे की स्लाइड में इस वर्ड विदर को डिटेल में समझते हैं, पहली बात ये जो वर्ड विदर है, इट्स वर्ब, वर्ब होने किनाते इसकी फॉर्म सोंगी, बहुत ही सिंपल है, आपको ED आट कर देना है, विदर और विदर, विदर का मतलब हो जाता है, मुर्जाना, जुलस जाना, कमजोर पर जाना, खराब हो जाना, ये इसका मेनिंग है, कमजोर हो जाना, विदर, it means to lose vitality, vitality मतलब होता है ताकत, ज इसको आप strength बोल सकते हैं, force या freshness, ताजगी, ताकत या उर्जाय में जब कमी आ जाए, तो उसको हम कहते हैं, विदर, जनरली ये जो word विदर है, ये plants के लिए, crops के लिए ज़ादा इस्तिमाल होता है, trees के लिए ज़ादा इस्तिमाल होता है, the plants began to wither in the heat of the sun, बहुत तेज ध पड़ रहे थे, जुलस रहे थे, मुर्जा रहे थे, एक और example है, despite proper treatment and monitoring, his health continued to wither, उसका treatment लगातार हो रहा था, monitoring भी लगातार हो रही थी, इसके बावजूद भी दवाईयां काम नहीं कर रही थी और उसकी तबियत बिगरती ही जा रही थी, मतलब उसका शरीर कमजोर ही होत जा रहा था, सब विदर को याद करने के लिए आपना वेदर को रखने से, वेदर मतलब मौसम, विदर और वेदर को साथ रख्यों और बोलिए कि खराब मौसम के चलते फसले विदर कर गई, खराब मौसम के चलते फसले जब विदर कर गई, तो इसका ये तो मतलब होगा न कि खराब मौसम के चलते फसले हरी भरी हो गई यही होगा ना कि खराब मौसम के चलते फसले सूख गई, सड़ गई, मालो अत्यधिक बारिश भी हुवी तो सड़ गई, बारिश नहीं हुवी तो सोख गई बहुत ज़्यादा बर्फ पड़ गई तब भी फसले खराब होगी तो खराब हो जाना, मुर्जा जाना, सूख जाना, यह इसका मिनिंग है Synonyms, Fade, Shrivel, Desicate, Dry Up, Dehydrate यह तो सूखने के लिए आया, Perish, सर जाना, Deteriorate, बहुत बिगर जाना अब antonym में वो words आएंगी जिनका मतलब खिलना होगा, grow करना होगा, हसना होगा, मजबूत होना होगा जैसे bloom है, blossom है, thrive है, flourish है, grow है एक तरीके से, progress है जिसको कह सकते है तो यह था word, wither, मुझे अमीद है, जरूर समझ में आया होगा English grammar, vocab and comprehension की online classes के लिए आप हमारे application, जो कि आश्मिन classes लखनो है, इसे download कर सकते है अगर आप iPhone user है या फिर desktop पे इस application को access करना चाहते हैं, तो उसका link आपको इस video के नीचे description में दिया हुआ है साथी साथ ये telegram channel है, इसे जरूर join कर ले, सारी classes को notification, सारे PDF, documents आपको यहीं पर मिलेंगे जो भी students, जी हाँ, किसी भी confusion के स्थिति में ये contact number है, आप contact कर सकते हैं आज की session में इतना ही मिलते हैं, अगले session में till then, दम लगा के पढ़ते रहिए, खुब कोशिश करते रहिए, बबाई, take care, keep learning